किसान भाइयों हमारे यूटूब चैनल गणिशा डेरी फार्म में आपनों काज पिर से स्वागत हैं मैं सुननदा चोधरी आपका वेलकम करते हैं हमारे यूटूब चैनल में आज एक भाई का कमेंट था कि चार महिने से लेकर बच्छडी के गावन होने प्रेग्नेंट होने तक के लिए कितनी फीट खिलाने चाहिए इसे तो आप प्लीज यह बताएगे तो वो एक मैसेज में नहीं बताया जा सकता है इसलिए पर वीडियो गुनाई गई है यह वीडि से लेकर तीन महिने तक तो हमें उसे जो डाइट देना है वो है केवाल उसे फीट खिलानी है फीड में हमें सिर्फ मतलब की सूखा और हरा यह दोई चीज तीन महिने तक कुछ भी नहीं खिलाना है फीड में जो हम काफ स्टाटर होता है सिर्फ वो रखिया वो पानी रखिय इसे जो बच्छडी का जो लीवर है उस पर एफेक्ट पड़ता है और बच्छडी का जो पेट है वो भी बड़ा हो जाता है तो इस वज़े से हमें तीन महिने से पहले सूखा और हरा यह दोई चीज नहीं देना चीज सिर्फ केवल फीडिंग जो हम काउट स्टार होता है वो वी जेसे हर बचशरी जो अलग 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 होती है इनकी यृकल उसके बाद हम इदार एकशक ठाइश्यरे पर जायेंगे तो ही जादा खती है जो हमारी देसी और जर्सी के मुकाबले यह एचे फॉलेश्टन खाने में मतलब ज्यादा खती है तो यदि हम मान लिजे एक ये एक ही वराबर है पर यदि हम इन एक जैसे फीट देंगे तो इसे ज्यादा जब यह कम खती है तो इसे दस्त लगने की संभाव ना होगी तो हम खिलाएंगे वह उसे पचेगा नहीं अगर हम उसे ज्यादा फिट खिलादेंगे और वहीं इनकी जो केपिसीटी है उस इसाब से खाएंगी तो यह आस्कानी से हज़न कर लेंगे जाजस्ट कर लेंगे पर यह वह डाइजस्ट कर नहीं पाई इसलिए फीडिंग अलग पास एचे खॉलेश्टन है या कोई से भी ब्रीड है तो तीन महिने के बाद से यदि आप कंपनी की फिट खिला रहे हैं किसी भी कंपनी की जैसे हमारे दर गोद्रेज चलती है गोद्रेज में आता है काफ स्टार्टर उसके बाद ग्रोवर यह चीज आती है तो तो काफ स् आपकी बच्री तीन महिने से उपर की हो जाए तब मतलब और जैसे जैसे बड़ी होती जाए वैसे वैसे आप उसकी फिट बढ़ाते जाए उसके बाद जब प्रेग्नेंट हो जाती है तब प्रेग्नेंट होने के लिए जब यह प्रेग्नेंट की जो अलग फिट आती है आ तो उसके बाद आते हैं धाक हम घर की फीड बनाते और जैंसे हम घर की फीड पे जाते हैं जैसे बहुत से किसान भाई चुप बनेरी के लाते हैं तो घर के फीड में जैसे हम देखिए आपको बताते हैं खली उसके इस लाड़ यहां का जोकार वहीं बहुत стоит और उसके बाद इस प्रकार का मिक्स फीड इसमें मक्का वगेड़ा सारी चीजे और एक किसी भी प्रकार की दाल की चूरी या तो आप उडद ले लिजिए या चैना ले लिजिए यह चीजे हैं तो जब आपकी बच्छडी तीन महिने की हो जाए पहले तो आप काफ स्टाटर से स्टाटिंग करेंगे और यदि आपने काफ स्टाटर से स्टाडिंग की घर की फीड से स्टाट किया है तो अब थोड़ाबाद उसे उसके बाद ये 2 monopoly होना चाहिए यह दोनों समय मतलब पर दे की हम फीड बता रहें आपको और उसके बाद आप यह जो चूरी है आप स्वाधरमसाल में थोड़ी सी डाल सकते हैं एक कर सकते हैं और पर दे की आदा किलो मक्का पीसी हुई और पीसी हुई भी मक्का कैसी होनी चाहिए जैसे हम जो हमारा बाटी का आटा होता उस प्रकार से पीसी हुई होना चाहिए ताकि इन्हें अच्छे से डाइजेस हो जाए यह पोटे में फेके नहीं और जो यह एसी पीसी हुई मक्का खाएंगी तो इंका शरीर अच्छा हिल्दी हो जाएगा उस वज़े से और यह फीड आप पर डे की म और आप थोड़ा उसमें थोड़ी सी चूरी एड़ कर दीजिए तो तीन से साड़े तीन किलो आपके यह पर डे की आपकी बच्छडी की डाइट हो गए और इसे गला का खिलाईए जैसे आप इतना वाटा है अभी यह अभी इसे गलाएंगे तो यह जो तगाडी है यह जो हमने आपको फीट बताईए वह उसके लिए बहुत अच्छी पीड़ी और अगर आपके पास देसी है तो आप उसे थोड़ा सा कम कर दीजिए क्योंकि देसी जो हमारी गायों कि उसका पेट थोड़ा छोटा होता है फिर वो डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा या फिर उस पानी है बस आप उसके बॉड़ी वेट के हिसाप से फीड को फोड़ा सा और बढ़ा दीजिए और मीनिमम आप स्टार्डिंग में आधा किलो से लेकर मैक्सिमम तीन साड़े तीन किलो फीड सूखी बता रहे हैं यह सूखी फीड आप अपनी बश्री को खिला सकते हैं ना ज्यादा खिलाए ना कम खिलाए यदि आप लालज में जल्दी बड़ी वब करने के लालज में यदि आप फीड ज्यादा खिला देंगे तो उससे क्या हुगा आपकी बच्छडी को जो है वो डाइजेस्ट नहीं होगा उसे या तो दस्त लगेंगे या उसका पेट तो इस प्रकार से आप अपनी बच्छडी की फीडिंग करिए और इसके साथ आप इसमें नमक कर लीजीए सोडा एड कर लीजी नमक आप रोज खिला सकते हैं और सोडा हक्ते में दो या तीन बार आप अपनी बच्छडी को खिलाए और साथ साथ लिबर टालिक ये भी और यदि आप कम्पनी की नहीं खिलाते और आप इस प्रकार से घर की बनी फीट खिलाते हैं तो जो हमने फीट बताई हैं उस प्रकार से उतना उतनी कॉंटिटी में फीट लेकर आप अपनी बशडियों को खिलाएं बस जैसे जैसे आपकी बशडी बढ़ी होती जाए उसकी फीट आप उसमें थोड़ी थोड़ी और बढ़ाते जाएं और बस जब आपकी बशडी प्रेगनेंट हो जाए उस समय में मतलब 5-6 किलो पर डे का फी तो आप कमनेंट करके आप सवाल कर सकते हैं और पूच सकते हैं मतलब लाइक आप लोगीे में में यहां सबतारे में में तो गरियो देखने के आप लोग का बहुत बहुत दन्यवाद हमारे इसको में लाक हो नायक करने बहुत है इसकी आपको यूशाड़ कर पर केंक्त्म